हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे उत्तराखंड इतिहास के ब्रिटिश शासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। अगर दोस्तों आप उत्तराखंड का कोई भी एग्जाम देते हैं तो वहां पर आपको उत्तराखंड के ब्रिटिश शासनकाल या औपनिवेशिक शासनकाल, जिसमें कुमाऊं कमिश्नर, गढ़वाल कमिश्नर, इनके द्वारा किए गए वन बंदोबस्त, भूमि बंदोबस्त, सभी चीज़ों के बारे में एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते रहते हैं। तो इसीलिए दोस्तों आज हम इस टॉपिक को वन लाइनर के फॉर्मेट में आप लोगों को करवाएंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आपको डिटेल्स में ये वीडियो देखनी है ब्रिटिश शासन की, तो हमारे यूट्यूब चैनल पर डिटेल्स में ये ब्रिटिश शासन को पढ़ाया भी गया है। आप डायरेक्टली सर्च कीजिएगा उत्तराखंड ब्रिटिश शासन by Uttarakhand GK very easy tricks, तो वहाँ पर आपको ब्रिटिश शासन से संबंधित डिटेल वीडियो मिल जाएगी, जहाँ पर आपको सभी कमिश्नरों के बारे में जितने भी पॉइंट्स होते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, सिक्वेंसली दोस्तों कराए गए हैं। बाकी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी दोस्तों वीडियो को जरूर शेयर करें। इसी के साथ साथ दोस्तों इससे पहले मैं आपको चंद राजवंश के, कार्तिकेयपुर राजवंश के, कत्यूरी राजवंश के, प्रागैतिहासिक काल के क्वेश्चंस भी वन लाइनर फॉर्मेट में करा चुका हूं। साथ ही साथ दोस्तों हमारी मैराथन क्लासेज है उत्तराखंड का इतिहास की संपूर्ण एक मैराथन क्लास है, जिसमें मैंने आपको सभी प्रश्नों को, ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को विथ डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ में बताया हुआ है। तो अगर आपने वो वीडियोज़ को नहीं देखा हुआ है तो उनको भी दोस्तों आप जरूर देख लें। एक बार आप उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लासेज और मैराथन क्लासेज वाले फोल्डर में दोस्तों चले जाएँ प्लेलिस्ट में, वहाँ पर आपको ये सभी वीडियोज मिल जाती हैं जो कि आपके उत्तराखंड के आगामी एग्जाम से तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियोज रहने वाली है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम ब्रिटिश शासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे, जिसमें हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों कि उत्तराखंड में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन किस वर्ष हुआ था। तो सन 1814 ईस्वी में दोस्तों उत्तराखंड में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन हुआ था। और वहीं दोस्तों अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, तो सन 1815 ईस्वी में दोस्तों उत्तराखंड में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। अगला हमारा प्रश्न है कि कुमाऊं का पहला कुमाऊं कमिश्नर किसे बनाया गया था, या उत्तराखंड का प्रथम कुमाऊं कमिश्नर किसे बनाया गया दोस्तों? तो एडवर्ड गार्डनर जी को कुमाऊं का प्रथम कुमाऊं कमिश्नर बनाया गया, या उत्तराखंड के प्रथम कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? एडवर्ड गार्डनर थे। आपको दोस्तों स्टार्टिंग के देखिए 1815 से लेकर के 1947 तक कुल कितने कुमाऊं कमिश्नर रहे थे? कुल दोस्तों 24 आपके कुमाऊं कमिश्नर रहे थे। इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि इन 24 में से सबसे महत्वपूर्ण जो कुमाऊं कमिश्नर है ना दोस्तों, वो है जो प्रथम के 6 कुमाऊं कमिश्नर हैं, वह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिनका एग्जाम में बहुत बार दोस्तों सीक्वेंस लगाने को भी बोला गया है, ठीक है। जिसमें प्रथम कुमाऊं कमिश्नर कौन थे दोस्तों? वो थे एडवर्ड गार्डनर। कौन थे? एडवर्ड गार्डनर प्रथम कुमाऊं कमिश्नर थे, जो कि 1815 से 1816 तक कुमाऊं कमिश्नर रहे थे। दूसरे कुमाऊं कमिश्नर कौन थे दोस्तों? विलियम ट्रेल, जिनसे संबंधित प्रश्न एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। तीसरे कुमाऊं कमिश्नर कौन थे दोस्तों? तीसरे कुमाऊं कमिश्नर थे आपके कमिश्नर गोबान। कौन थे? कमिश्नर गोबान थे। चौथे कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? चौथे कुमाऊं कमिश्नर थे कमिश्नर लूसिंगटन थे।
और वहीं पांचवें कुमाऊं कमिश्नर की बात करें तो पांचवें कुमाऊं कमिश्नर थे कौन? बैटन। और छठे कुमाऊं कमिश्नर थे कौन? हेनरी रैमजे, जिन्हें क्या कहा जाता है? जिन्हें सर्वाधिक समय पर समय तक कुमाऊं का कमिश्नर बने रहने का सौभाग्य मिला था। कुमाऊं का बेताज बादशाह कहा जाता है, कुमाऊं का राजा कहा जाता है किसको? हेनरी रैमजे को। तो ये छह कुमाऊं कमिश्नर आपको याद रखने हैं। सबसे पहले हैं एडवर्ड गार्डनर, दूसरे हैं विलियम ट्रेल, तीसरे दोस्तों आपके हैं कमिश्नर गोबान, चौथे हैं आपके लुसिंगटन और पांचवें हैं आपके बैटन और छठे हैं दोस्तों आपके कौन? हेनरी रैमजे। ये दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और एग्जाम में यहाँ से एग्जाम में बहुत बार प्रश्न भी पूछा गया है कि सीक्वेंस से इसको लगाया जाए, ठीक है। वहीं दोस्तों अगर आपसे प्रश्न इस प्रकार से पूछा जाता है कि उत्तराखंड का प्रथम कार्यवाहक कमिश्नर कौन सा था, तो कुछ किताबों में आपका ट्रेल को उत्तराखंड का प्रथम कार्यवाहक कमिश्नर बताया गया है, तो कुछ किताबों में मोजले स्मिथ को प्रथम कार्यवाहक कमिश्नर बताया जाता है। ये सीक्वेंस भी आपको याद रखना है। इसी प्रकार से दोस्तों इसी सीक्वेंस से आपको एक क्वेश्चन और याद रखना है। अगर आपसे प्रश्न इस प्रकार से पूछा जाता है कि ब्रिटिश व्यक्तियों में सबसे अंतिम कुमाऊं कमिश्नर कौन थे, तो ब्रिटिशों में दोस्तों सबसे अंतिम कुमाऊं कमिश्नर थे कौन? डब्ल्यू डब्ल्यू विनले। कौन थे? ये प्रश्न आप लिख लीजिएगा सारे। डब्ल्यू डब्ल्यू विनले कौन थे? अंतिम कुमाऊं कमिश्नर थे ब्रिटिशेस में। उत्तराखंड के अंतिम ब्रिटिश कुमाऊं कमिश्नर पूछेगा तो डब्ल्यू डब्ल्यू विनले थे, जो कि 1943 से 47 तक कुमाऊं कमिश्नर रहे थे, तेईसवें नंबर के थे, ठीक है। और वहीं पूछा जाए कि उत्तराखंड में प्रथम भारतीय कुमाऊं कमिश्नर, यानी कि अगर हम बात करें उत्तराखंड के अंतर्गत प्रथम भारतीय कुमाऊं कमिश्नर कौन बने, वो बने थे के एल मेहता जी, के एल मेहता जी बने थे, ठीक है। ये आपको प्रश्न डायरेक्टली याद रखना है। इसी के साथ साथ दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आपने हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया हुआ है तो प्ले स्टोर से आप हमारी application Uttarakhand GK very easy tricks को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको दोस्तों उत्तराखंड के हिंदी के टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीजेस, आपके जितने भी आगामी एग्जाम्स होते हैं उनके लिए टेस्ट सीरीजेस दोस्तों मिल जाती है। डिटेल उत्तराखंड का कोर्स भी आपको मिल जाता है अगर आप डिटेल्स में उत्तराखंड और हिंदी को पढ़ना चाहते हैं तो एक बार एप्लीकेशन को आप जरूर डाउनलोड कर लें। साथ ही दोस्तों देखिए अगले महीने आपका छब्बीस तारीख को EO का एग्जाम पेपर है, तो उस एग्जाम पेपर हेतु दोस्तों हमारा टेस्ट सीरीज का नया बैच शुरू हो रहा है कल से। कल उसमें आपको पहला टेस्ट दिया जाएगा। तो अगर आप EO यानी कि अधिशासी अधिकारी और कर व राजस्व निरीक्षक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और प्रैक्टिस सेट्स को अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो इस प्रैक्टिस सेट के बैच से जुड़ सकते हैं। कल से आपका यह प्रैक्टिस सेट का बैच शुरू हो जाएगा, तेईस अक्टूबर से यह बैच आपका शुरू हो रहा है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न के बारे में बात करते हैं कि गढ़वाल का पहला कमिश्नर कौन था, तो गढ़वाल का पहला कमिश्नर बना था कौन दोस्तों? ट्रेल। अगला है कुमाऊं का वास्तविक कमिश्नर किसे कहा जाता है, तो कुमाऊं का प्रथम वास्तविक कमिश्नर दोस्तों किसको? विलियम ट्रेल को ही कहा जाता है। देखिए एडवर्ड गार्डनर कब से कब तक रहे थे दोस्तों, तो एडवर्ड गार्डनर आपके तीन मई 1815 से लेकर के तेरह अप्रैल 1816 तक क्या रहे थे? कुमाऊं कमिश्नर रहे थे। वहीं विलियम ट्रेल की बात करें तो विलियम ट्रेल कब से रहे थे? 1816 से लेकर के 1835 तक दोस्तों यह क्या रहे थे? कुमाऊं कमिश्नर के तौर पर रहे थे। अगला हमारा प्रश्न है कि राज्य में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब की गई थी? 1815 में की गई थी, ये आपको डायरेक्टली याद रखना है। और लाल मंडी की संधि के पश्चात, जो अल्मोड़ा में लाल मंडी के किले में जो संधि हुई थी 1815 में, लाल मंडी की संधि के पश्चात ही उत्तराखंड में ब्रिटिशों का अधिकार हो गया था। ये प्रश्न आपको डायरेक्टली याद रखना है। उसके बाद में 3 मई 1815 को एडवर्ड गार्डनर को प्रथम कुमाऊं कमिश्नर बनाया गया था। और 1815 में ही दोस्तों कुमाऊं कमिश्नरी का या कुमाऊं मंडल का औपचारिक रूप से गठन किया गया था। और किसके अधीन किया गया था? तो इसका गठन दोस्तों देखा जाए तो बोर्ड ऑफ जो कमिश्नर फर्रुखाबाद के अधीन कुमाऊं कमिश्नरी का गठन या कुमाऊं मंडल का गठन 1815 में किया गया था। लेकिन अगर प्रश्न पूछा जाए कि कुमाऊं कमिश्नरी का स्वतंत्र रूप से गठन कब किया गया था, तो स्वतंत्र रूप से गठन दोस्तों अठारह सौ उनतालीस में किया गया था। और जब सबसे पहले दोस्तों कुमाऊं कमिश्नरी का गठन किया गया था तो इसका मुख्यालय कहाँ स्थित था? तो इसका मुख्यालय दोस्तों कहाँ स्थित था? अल्मोड़ा में स्थित था, ठीक है। और उसके बाद में कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय अल्मोड़ा से कहाँ स्थानांतरित किया गया दोस्तों? तो अल्मोड़ा से आपका कहाँ? नैनीताल स्थानांतरित किया गया कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय। और कब किया गया यह प्रश्न एग्जाम में दोस्तों पूछा जाता है। तो अक्टूबर 1855 में दोस्तों कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय अल्मोड़ा से नैनीताल स्थानांतरित किया गया था। ये आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। यह सभी प्रश्न दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कब स्थानांतरित किया गया था? 1855 में। और बहुत बार यहाँ से एग्जाम में प्रश्न भी पूछे गए हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि गढ़वाल या कुमाऊं पर ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन किस वर्ष हुआ था? 1814 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, सन 1802 ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली ने किसे कुमाऊं की जलवायु व परिस्थितियों का आकलन करने के लिए भेजा था? तो गॉड महोदय को लॉर्ड वेलेजली ने कुमाऊं की जलवायु व परिस्थितियों का अध्ययन करने के लिए भेजा था 1802 ईस्वी में। अगला हमारा प्रश्न है कि ब्रिटिश शासनकाल का ग्यारहवां एवं अंतिम भूमि बंदोबस्त किसके नेतृत्व में किया गया था? तो कमिश्नर इबटसन के नेतृत्व में सन 1928 ईस्वी में ब्रिटिश शासनकाल का ग्यारहवां एवं अंतिम भूमि बंदोबस्त किया गया था। वहीं दोस्तों अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि ब्रिटिश शासनकाल का प्रथम भूमि बंदोबस्त किसके शासनकाल में किया गया था, तो एडवर्ड गार्डनर के कार्यकाल में दोस्तों सबसे पहले 1815-16 ईस्वी में ब्रिटिश शासनकाल के दौरान उत्तराखंड में सबसे पहला भूमि बंदोबस्त किया गया था। पहला एडवर्ड गार्डनर ने। और ब्रिटिश शासनकाल में अंतिम जो भूमि बंदोबस्त किसने किया था? इबटसन ने किया था। कब किया था? 1928 में किया था। और वहीं आपसे पूछा जाए कि उत्तराखंड में सर्वाधिक भूमि बंदोबस्त किस कमिश्नर के समय पर कराए गए थे, तो ट्रेल के द्वारा, ट्रेल के द्वारा उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा भूमि बंदोबस्त कराए जाते हैं। ये प्रश्न भी आपको याद रखने हैं। अगला हमारा प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? तो एक्टन भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कुमाऊं के कमिश्नर थे। अगला प्रश्न है, 20 साला भूमि बंदोबस्त किसके द्वारा किया गया था? तो कमिश्नर बैटन के द्वारा 20 साला भूमि बंदोबस्त किया गया था। 20 साला भूमि बंदोबस्त किसने किया था? कमिश्नर बैटन के द्वारा किया गया था। अगला हमारा प्रश्न है, किस वर्ष कुमाऊं गढ़वाल को गैर विनियमित क्षेत्र घोषित किया गया था? तो 1815 ईस्वी में दोस्तों कुमाऊं गढ़वाल को गैर विनियमित यानी कि नॉन रेगुलेटिंग प्रांत घोषित किया गया था। और 1815 से लेकर के 1874 तक जो दोस्तों कुमाऊं था वह क्या था? नॉन रेगुलेटिंग प्रांत यानी कि क्या था?
गैर विनियमित क्षेत्र ही था। उसके बाद में अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में कुमाऊं को क्या शेड्यूल्ड डिस्ट्रिक्ट एक्ट पारित किया गया यहाँ पे, और कुमाऊं को अधिसूचित जिला घोषित किया गया था अठारह सौ चौहत्तर में। फिर 1935 के भारत शासन अधिनियम के तहत उन्नीस सौ सैंतीस में कुमाऊं को क्या बनाया गया था? रेगुलेटिंग प्रांत बनाया गया था, संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश के अधीन। ये सारे फैक्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, किस कमिश्नर के द्वारा अल्मोड़ा और श्रीनगर के मध्य में प्रथम बार डाक सेवा व्यवस्था की शुरुआत की गई थी? तो एडवर्ड गार्डनर के द्वारा 1815 ईस्वी में सर्वप्रथम अल्मोड़ा और श्रीनगर के मध्य में डाक सेवा की व्यवस्था की शुरुआत की गई थी। सर सबसे पहले किसने करी थी? एडवर्ड गार्डनर ने करी थी। उसके बाद इस डाक व्यवस्था को सुचारू रूप से किसने चलाया था दोस्तों? तो वह चलाया था किसने? कमिश्नर ट्रेल ने। और यह प्रश्न दोस्तों एग्जाम में भी पूछा गया, अल्मोड़ा और श्रीनगर के मध्य में पर डाक व्यवस्था किसने चलाई थी? गार्डनर ने चलाई थी। कब चलाई थी? 1815 ईस्वी में चलाई थी। और प्रथम यह कुमाऊं कमिश्नर थे। सबसे कम समय तक कुमाऊं कमिश्नर रहे थे कौन? Edward Gardner. 3 मई 1815 से लेकर के 13 अप्रैल 1816 तक यह कुमाऊं कमिश्नर रहे थे। इनके समय पर ही दोस्तों कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय अल्मोड़ा में बनाया गया था और अल्मोड़ा में लाल मंडी का किला या फोर्ट मोइरा का किला जो स्थित है वहाँ पर इसका मुख्यालय बनाया गया था। ठीक है, ये प्रश्न आपको डायरेक्टली याद रखना है। और कुमाऊं में इनके समय पर कितनी तहसीलें थी? 7 तहसीलें थी और 5 थाने थे। और गढ़वाल में इनके समय पर 2 तहसीलें थी और 1 थाना था। यानी कि टोटल इनके समय पे कितनी? 9 तहसीलें थी और 6 थाने थे, ये आपको याद रखना है। इसी के साथ साथ कुमाऊं में प्रथम भूमि बंदोबस्त भी एडवर्ड गार्डनर के द्वारा ही किया गया था। और गार्डनर का सहयोगी किसको बनाया गया था? तो गार्डनर का सहयोगी बनाया गया था इस टाइम पे किसको? ट्रेल को। ये भी पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखना है। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों गार्डनर से आपको एक प्रश्न जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण याद रखना है कि इसने क्या किया था? कर प्रणाली में सुधार किया था। इसने कर प्रणाली में सुधार किया था और बच्चों के जो बच्चों का जो क्रय विक्रय होता था दोस्तों, बाल क्रय विक्रय होता था, उस पर भी रोक किसने लगाई थी? उस पर भी रोक लगाई थी किसने? एडवर्ड गार्डनर थे। तो उत्तराखंड में बच्चों के क्रय विक्रय पर रोक किसने लगाई थी या किसने अवैध घोषित किया था बच्चों का क्रय विक्रय? तो एडवर्ड गार्डनर के द्वारा ही किया गया था। अगला प्रश्न वही है कि कुमाऊं में पहला भूमि बंदोबस्त किसके द्वारा किया गया था? ए गार्डनर 1815। गार्डनर के समय पे कुमाऊं गढ़वाल में कितनी तहसीलें थी? 9 थी, जिसमें से कुमाऊं में 7 तहसीलें थी और गढ़वाल में 2 तहसीलें थी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में सर्वप्रथम नियमित रूप से डाक व्यवस्था की स्थापना का श्रेय किसको जाता है? तो मनोरथ भट्ट जी को जाता है अठारह सौ तिरानवे में। और यह कथन मैं देश का प्रथम डाकिया हूँ, किसका कथन है? हेमवती नंदन बहुगुणा जी का यह कथन है। अगला प्रश्न है, कुमाऊं कमिश्नर को किस वर्ष फर्रुखाबाद में स्थापित बोर्ड ऑफ कमिश्नर के अधीन किया गया था? तो 1816 में दोस्तों कुमाऊं कमिश्नर 13 अप्रैल 1816 के बाद गार्डनर को ब्रिटिश आयुक्त बनाकर दोस्तों नेपाल भेजा गया था। उसके बाद में कुमाऊं कमिश्नरी को फर्रुखाबाद में स्थित बोर्ड ऑफ कमिश्नर के अधीन किया गया था। ठीक है, ये प्रश्न भी दोस्तों महत्वपूर्ण है। और कब किया गया था आपको याद रखना है, 1816 ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुमाऊं में रेगुलेशन 10 कब लगाया गया था? तो 1817 में कुमाऊं में रेगुलेशन 10 लगाया गया था। कब? 1817 ईस्वी में। अगला हमारा प्रश्न है, किस कमिश्नर के द्वारा जार या उपपति प्रथा को अपराध घोषित कर समाप्त किया गया? ट्रेल के द्वारा दोस्तों जार या उपपति प्रथा को अपराध घोषित कर समाप्त किया गया। ठीक है, तो दूसरे कुमाऊं कमिश्नर कौन थे दोस्तों? हमारे कमिश्नर ट्रेल थे। ये प्रश्न आपको डायरेक्टली याद रखना है। और उत्तराखंड में सर्वाधिक भूमि बंदोबस्त भी किसने कराए थे? कमिश्नर ट्रेल के द्वारा ही कराए गए थे। ठीक है, ये पॉइंट भी आपको दोस्तों डायरेक्टली याद रखना है। और 80 साला बंदोबस्त या प्रथम पंचसाला बंदोबस्त किसने किया था दोस्तों? वह भी ट्रेल के द्वारा ही किया गया था। नज़रअंदाजी भूमि बंदोबस्त भी किसके द्वारा? ट्रेल के द्वारा ही दोस्तों किया गया था। ठीक है, और सुचारू रूप से डाक व्यवस्था की शुरुआत भी ट्रेल के द्वारा ही दोस्तों की गई थी। अब यहीं से गार्डनर से मैं आपको एक और प्रश्न बना देता हूँ कि दोस्तों 1815 ईस्वी में श्रीनगर और चांदपुर तहसील की स्थापना भी गार्डनर के समय पर ही की गई थी। ठीक है, और अब दोस्तों ट्रेल से संबंधित कुछ आपके प्रश्न आएंगे या कुछ मिक्सअप क्वेश्चन आएंगे। किस कमिश्नर के द्वारा जार या उपपति प्रथा को अपराध घोषित कर समाप्त कर दिया गया था? तो ट्रेल के द्वारा 1817 में जार या उपपति प्रथा को अपराध घोषित कर समाप्त कर दिया गया था। कमिश्नर ट्रेल कब से कब तक कुमाऊं कमिश्नर रहे थे? 1816 से 1835 तक। पहला वास्तविक कुमाऊं कमिश्नर भी कमिश्नर ट्रेल को ही कहा जाता है। और दोस्तों एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जो प्रश्न है, न वकील न अपील न दलील के शासनकाल की संज्ञा किसके शासनकाल को दी जाती है? तो कमिश्नर ट्रेल के शासनकाल को ही दोस्तों न वकील न अपील और न दलील के शासनकाल की संज्ञा दी जाती है। और यह प्रश्न दोस्तों आपका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उत्तराखंड में सती सती प्रथा पर रोक किस कुमाऊं कमिश्नर के समय पर लगाई गई थी? यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। तो सती प्रथा पर जो रोक लगाई गई थी वह भी कमिश्नर ट्रेल के समय पर ही लगाई गई थी। यह प्रश्न एग्जाम में एक बार पूछा भी जा चुका है। ठीक है, और इनसे संबंधित प्रश्न तो आपको याद रखना है, न वकील न अपील न दलील के शासनकाल की संज्ञा इनके ही शासनकाल को दी जाती है। प्रथम कार्यवाहक कुमाऊं कमिश्नर भी दोस्तों कभी-कभी इनको कहा जाता है। और कुमाऊं में रेगुलेशन 10 जो लगाया गया था 1817 ईस्वी के आसपास में दोस्तों, वह भी ट्रेल के द्वारा ही लगाया गया था। ठीक है, कुमाऊं में पटवारी के पदों का सृजन या उत्तराखंड में दोस्तों पटवारी के पदों का सृजन कब किया गया था? 1819 में दोस्तों पटवारी के पदों का सृजन किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? ट्रेल के द्वारा ही किया गया था। क्यों किया गया था? राजस्व को इकट्ठा करने हेतु ट्रेल के द्वारा क्या किया गया था? पटवारी के पदों का सृजन किया गया था 1819 ईस्वी में। बहुत ज़्यादा दोस्तों यह महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसीलिए दोस्तों उत्तराखंड में राजस्व पुलिस का जन्मदाता किसको कहा जाता है? ट्रेल को कहा जाता है। ठीक है, लेकिन इसने क्या किया था? कुछ ही एरियाओं में पटवारी के पदों का सृजन किया था। वहीं आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि अगर उत्तराखंड में या कुमाऊं में राजस्व पुलिस व्यवस्था का जनक किसको कहा जाता है? तो जनक कहा जाता है हेनरी रैमजे को, क्योंकि उसने 1874 से सुचारू रूप से राजस्व पुलिस व्यवस्था को उत्तराखंड में लागू किया था। इसी के साथ साथ दोस्तों आपको इस इनसे संबंधित एक प्रश्न और याद रखना है कि खच्चर सेना का गठन किसके द्वारा किया गया था? ट्रेल के द्वारा ही खच्चर सेना का गठन किया गया था। 1822-23 ईस्वी में जो प्रोफेसर ग्लिन थे उनके सुझाव पर ट्रेल के द्वारा खच्चर सेना का गठन किया गया था कुली बेगार प्रथा को बंद करने हेतु, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों आबकारी विभाग की स्थापना भी 1822 में किसके द्वारा की जाती है? ट्रेल के द्वारा ही आबकारी विभाग की स्थापना भी की जाती है। कब की जाती है? 1822 में की जाती है। कुमाऊं का प्रशासनिक विभाजन सबसे पहले किसने किया था? ट्रेल ने ही किया था। कब किया था? 1821 में किया था। ये पॉइंट अभी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। अल्मोड़ा जेल की स्थापना कब होती है? 1816 में होती है। अल्मोड़ा जो जेल की स्थापना यह भी ट्रेल के टाइम पे ही होती है। पौड़ी जेल की स्थापना कब होती है? 1827 में पौड़ी जेल की स्थापना होती है, यह भी ट्रेल के समय पर ही दोस्तों होती है, ठीक है। आबकारी विभाग की स्थापना भी 1822 में किसके द्वारा? ट्रेल के द्वारा ही की जाती है दोस्तों, ठीक है। जार प्रथा या उपपति प्रथा का अंत किया था किसके द्वारा? ट्रेल के द्वारा। ये भी आपको पॉइंट डायरेक्टली याद रखना है। इसी के साथ साथ में दोस्तों पत्नी के क्रय तथा विक्रय पर प्रतिबंध किसने लगाया था? तो पत्नी के क्रय तथा विक्रय पर जो प्रतिबंध लगाया था वह भी ट्रेल के द्वारा ही लगाया गया था, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों इसने विधवा को उसके पति परिवार द्वारा मारे जाने की प्रथा को भी समाप्त किया था, ठीक है। तो बहुत सारे पॉइंट इनसे संबंधित हैं और आगे भी इनसे संबंधित जब प्रश्न आएंगे तो मैं आपको ये क्वेश्चंस कराते रहूंगा। लेकिन जो मैंने आपको बेसिक से क्वेश्चन बताए हैं, पटवारी के पदों का सृजन 1819 में इसने किया, 1821 में इसने कुमाऊं का प्रशासनिक विभाजन किया, फिर आबकारी विभाग की स्थापना होती है 1822 में, 1822 में ही दोस्तों खच्चर सेना का गठन किया जाता है। इसी के साथ दोस्तों अल्मोड़ा जेल की स्थापना इनके समय पीरियड पर होती है 1816 में, पौड़ी जेल की स्थापना 1827 में इनके समय पीरियड पर होती है, आबकारी विभाग की स्थापना 1822 में इनके समय पर होती है, जार या उपप्रति प्रथा का अंत इनके द्वारा किया गया था। इसी के साथ साथ पत्नियों के क्रय तथा विक्रय पर इन्होंने प्रतिबंध लगाया था, विधवा को उसके पति परिवार द्वारा मारे जाने की इस प्रथा को इसने समाप्त किया था, सती प्रथा का अंत इसके समय पे किया गया था। इसने सर्वाधिक भूमि बंदोबस्त दोस्तों उत्तराखंड में कराए थे। इसी के साथ साथ दोस्तों बद्रीनाथ केदारनाथ मार्ग इसके द्वारा बनाया गया था। इसी कारण ट्रेल की के ऊपर दोस्तों हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार का भी आरोप लगता है। तो एक क्वेश्चन ये भी है कि किस कमिश्नर के ऊपर हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार का आरोप लगता है, तो ट्रेल के ऊपर लगता है, ठीक है। और आधुनिक हल्द्वानी के जो संस्थापक हैं, आधुनिक हल्द्वानी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो ट्रेल के द्वारा ही आधुनिक हल्द्वानी के संस्थापक के रूप में भी ट्रेल को ही जाना जाता है। इसी के साथ साथ देहरादून में सिविल कोर्ट की स्थापना भी ट्रेल के द्वारा ही की गई थी। नदियों पर लोहे के सस्पेंशन पुल या झूला पुलों का निर्माण भी ट्रेल के द्वारा ही किया गया था। तो ये सारे पॉइंट आपको ट्रेल से याद रखने हैं, अभी क्वेश्चन फॉर्मेट में भी आएंगे। अगला हमारा प्रश्न है, किस कुमाऊं कमिश्नर को कुमाऊं का बेताज बादशाह या कुमाऊं का मुकुट रहित राजा या कुमाऊं का राजा कहा जाता है? तो हेनरी रैमजे दोस्तों, जो कि छठे कुमाऊं कमिश्नर थे, सबसे प्रचलित कुमाऊं कमिश्नर थे, सर्वाधिक समय तक कुमाऊं कमिश्नर जो बने थे, 1856 से लेकर अठारह सौ चौरासी तक कुमाऊं कमिश्नर यह रहे थे। तो इन्हें ही कुमाऊं का बेताज बादशाह, कुमाऊं का मुकुट रहित राजा, कुमाऊं का राजा, कुमाऊं का सर्वाधिक लोकप्रिय कमिश्नर और कुमाऊं का कैसर कुमाऊं का प्रथम वन संरक्षक कहा जाता है किसको? हेनरी रैमजे को। और सर्वाधिक प्रचलित कुमाऊं कमिश्नर यह थे। अगला प्रश्न है, प्रथमतः ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल का प्रशासन किस रूप में चलाया गया था? तो गैर विनियमित प्रांत के रूप में चलाया गया था, वो मैंने आपको बता दिया है। किस कमिश्नर को निर्बुद्धि कमिश्नर कहा जाता है दोस्तों? तो निर्बुद्धि कमिश्नर दोस्तों किसको कहा जाता है? तो गोबान को, ठीक है, गोबान, गोयन या कहीं कहीं दोस्तों आपको बैटन को भी देखने को मिलेगा क्या, निर्बुद्धि कमिश्नर, ठीक है। अगला प्रश्न है, किसकी अनुशंसा पर तराई भाबर में द्वैध शासन व्यवस्था लागू कराई गई थी? तो बर्ड की अनुशंसा पर दोस्तों अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में तराई भाबर में द्वैध शासन व्यवस्था को लागू किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, ठेकेदारी प्रथा यानी कि वनों से ठेकेदारी प्रथा को किस वर्ष समाप्त किया गया था? तो अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में दोस्तों हेनरी रैमजे जी के द्वारा वनों से ठेकेदारी प्रथा को समाप्त किया गया था। अल्मोड़ा जेल की स्थापना कब होती है? अठारह सौ सोलह में होती है। पौड़ी जेल की स्थापना कब होती है दोस्तों? तो पौड़ी जेल की स्थापना होती है कब? अठारह सौ सत्ताईस में, ठीक है, अठारह सौ सत्ताईस में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में राजस्व पुलिस व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है? विलियम ट्रेल को दोस्तों राजस्व पुलिस व्यवस्था का जन्मदाता कहा जाता है। किसको जन्मदाता कहा जाता है? क्योंकि सबसे पहले दोस्तों पटवारी के पदों का सृजन किया था इसने अठारह सौ उन्नीस में। लेकिन दोस्तों अगर पूछा जाए राजस्व पुलिस व्यवस्था का जनक किसको कहा जाता है, इसने सुचारू रूप से इस व्यवस्था को लागू किया था, तो वो थे कौन? हेनरी रैमजे। और कब किया था उन्होंने? अठारह सौ चौहत्तर में। और यह प्रश्न दोस्तों बहुत ज़्यादा आपके महत्वपूर्ण हैं। अगला प्रश्न है, कुमाऊं का प्रथम वन संरक्षण या कंजर्वेटर किसे कहा जाता है? तो हेनरी रैमजे को दोस्तों कुमाऊं का प्रथम वन संरक्षक या कंजर्वेटर कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किस कमिश्नर ने डांग या बंगलों के रखरखाव पर विशेष ध्यान दिया तथा योग्य प्रशिक्षित पटवारियों की नियुक्ति करी? तो बैटन के द्वारा दोस्तों डाक बंगलों के रखरखाव पर विशेष ध्यान दिया गया और योग्य प्रशिक्षित पटवारियों की नियुक्ति की गई। किसके द्वारा दोस्तों? बैटन के द्वारा, जो कि कौन से नंबर के? पांचवें नंबर के कुमाऊं कमिश्नर थे। और इन्हीं बैटन के कार्यकाल को दोस्तों क्या कहा जाता है? कुमाऊं कमिश्नरी का स्वर्णिम काल कहा जाता है। और कुमाऊं या गढ़वाल में उच्च शिक्षा की शुरुआत भी बैटन के कार्यकाल में ही हुई थी। प्रथम ट्रेन जो दोस्तों चली थी वह भी बैटन के कार्यकाल में ही चली थी उत्तराखंड में, ठीक है। जो प्रथम ट्रेन इंजन चला था बाईस दिसंबर अठारह सौ इक्यावन को रुड़की से लेकर पीरान कलियर के बीच में, जैनी लीड इंजन जिसका नाम था, वह भी बैटन के शासनकाल में ही चली थी। ऊपरी गंगा नहर का निर्माण कार्य भी दोस्तों किसके कार्यकाल में पूरा हुआ था? बैटन के शासनकाल में ही पूरा हुआ था अठारह सौ चौवन में। नैनीताल नगर पालिका की स्थापना भी अठारह सौ पचास में बैटन के कार्यकाल में ही हुई थी। कुमाऊं कमिश्नरी को पृथक कमिश्नरी के रूप में गठन अठारह सौ चौवन में बैटन के शासनकाल में ही किया गया था, ठीक है। और कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय अल्मोड़ा से नैनीताल दोस्तों स्थानांतरित किया गया था कब? अक्टूबर अठारह सौ पचपन में। लेकिन बहुत सारी किताबों में अठारह सौ चौवन भी है, लेकिन आयोग ने अठारह सौ पचपन माना है, लेकिन अठारह सौ पचपन आंसर ऑप्शन में नहीं होगा तो आपको अठारह सौ चौवन ही करके आना है। तो यह भी दोस्तों किसके समय पर हुआ था? बैटन के शासनकाल में ही हुआ था। और डाक बंगलों के रखरखाव का कार्य भी इसके द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश शासनकाल से पूर्व भूमि राज्य में भूमि बंदोबस्त किस पर आधारित थे? तो मनुस्मृति पर आधारित थे। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश शासनकाल का नवा और सबसे महत्वपूर्ण भूमि बंदोबस्त कब किया गया? अठारह सौ तिरसठ से तिहत्तर के बीच में दोस्तों ब्रिटिश शासनकाल का नवा और सबसे महत्वपूर्ण भूमि बंदोबस्त किया जाता है, ठीक है। और वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित क्या था यह भूमि बंदोबस्त था, आपको यह याद रखना है। इसी के साथ साथ दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बनता है कि नैनीताल थाने की स्थापना कब की गई थी? तो 1843 ईस्वी में दोस्तों नैनीताल थाने की स्थापना की गई थी, आपको याद रखना है। और नैनीताल जेल की स्थापना कब की गई थी? 1902-1903 में दोस्तों नैनीताल जेल की स्थापना की गई थी। यह क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। और कुमाऊं में शिक्षा विभाग की स्थापना सर्वप्रथम कब की गई थी? तो कुमाऊं में शिक्षा विभाग की स्थापना दोस्तों सर्वप्रथम की गई थी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। कब की गई थी दोस्तों? अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में की गई थी। ये आपको पॉइंट डायरेक्टली याद रखने हैं। और ब्रिटिश गढ़वाल का पहला थाना कहाँ स्थापित किया गया था? तो ब्रिटिश गढ़वाल का पहला थाना दोस्तों कोटद्वार में स्थापित किया गया था। कब? आपका ट्रेल के शासनकाल में, याद रखना आपको। अगला प्रश्न है हमारा, 1841 में हवाला बाग अल्मोड़ा में चाय का बगीचा किसके द्वारा लगाया गया था? तो मेजर कार्बेट के द्वारा 1841 में हवाला बाग अल्मोड़ा में चाय का बगीचा लगाया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? तो एच जी रॉस थे, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई थी। किसने ट्रेल को न्यायप्रिय कमिश्नर कहा था? तो एटकिंसन के द्वारा ट्रेल को न्यायप्रिय कमिश्नर कहा गया था। कुमाऊं शासन पद्धति जांच रिपोर्ट में ट्रेल व गोयन के शासनकाल की कटु आलोचना किसके द्वारा की गई थी? तो बर्ड के द्वारा की गई थी। गोयन नहीं होगा दोस्तों, ये गोबान होगा, ठीक है। तो कुमाऊं शासन पद्धति के दौरान जांच रिपोर्ट में ट्रेल और गोबान के शासनकाल की कटु आलोचना बर्ड के द्वारा की गई थी। बर्ड के द्वारा अठारह सौ सैंतीस में जब वो यहाँ पर आया था तो उसने यहाँ पर अध्ययन किया और यहाँ पर बर्ड के द्वारा फिर कमिश्नर गोबान को अनुभवहीन कमिश्नर कहा गया और उसने ट्रेल की भी आलोचना करी थी, ठीक है। और आपको याद रखना है दोस्तों अठारह सौ सैंतीस का साल ही महत्वपूर्ण है क्योंकि अठारह सौ सैंतीस में ही क्या होता है, अल्मोड़ा में प्रथम पुलिस थाने की स्थापना होती है। तो उत्तराखंड का प्रथम पुलिस थाना कहाँ स्थापित किया गया था या प्रथम थाना कहाँ अल्मोड़ा में स्थापित किया, स्थापित किया गया था, कब? अठारह सौ सैंतीस में। किसके समय पर? गोबान के समय पीरियड पर ही, यह यह टाइम पीरियड पर ही दोस्तों यह थाने की स्थापना की गई थी अठारह सौ सैंतीस में, ठीक है। और गोरखाओं की जो न्यायप्रिय दिव्य प्रथा थी उस पर प्रतिबंध भी किसने लगाया था? उस पर प्रतिबंध भी गोबान के द्वारा ही लगाया गया था। गोबान होगा, ठीक है, गोबान के द्वारा ही लगाया गया था, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। और बर्ड ने इसकी आलोचना करी थी। अगला प्रश्न है, किस भूमि बंदोबस्त को प्रथम पंचसाला भूमि बंदोबस्त भी कहा जाता है? तो 1823 के भूमि बंदोबस्त को प्रथम पंचसाला भूमि बंदोबस्त भी कहा जाता है। देखिए दोस्तों, भूमि बंदोबस्त के ऊपर भी मैंने स्पेशल वीडियो बनाया हुआ है जिसमें सभी भूमि बंदोबस्त जो है प्राचीन काल से लेकर के आधुनिक काल तक जितने भी हुए हैं सभी मैंने आपको बताए हैं, गोरखाओं के समय पर, टिहरी रियासत के समय पर। तो आप वो वीडियो देख लीजिएगा। उत्तराखंड भूमि बंदोबस्त by Uttarakhand GK very easy tricks आप सर्च कीजिएगा यूट्यूब पर, आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से आप नोट्स बना लीजिएगा। बहुत अच्छी वीडियो है, डिटेल्स में मैंने सब कुछ बताया हुआ है। किस भूमि बंदोबस्त में बेनाप भूमि का भी मापन किया गया था? तो 1823 में दोस्तों जो ट्रेल का भूमि बंदोबस्त हुआ था उसमें बेनाप भूमि का भी मापन किया गया था। इसे प्रथम पंचसाला भूमि बंदोबस्त भी कहा जाता है और 80 साला भूमि बंदोबस्त भी ट्रेल के इसी 1823 में हुए भूमि बंदोबस्त को कहा जाता है। नज़रअंदाजी भूमि बंदोबस्त भी इसी भूमि बंदोबस्त को कहा जाता है क्योंकि बेनाप भूमि का भी इसमें मापन किया गया था। अगला प्रश्न है, विवादों के निपटारे हेतु किस कमिश्नर ने कोर्ट फीस के रूप में स्टाम्प को जारी किया था? तो ट्रेल के द्वारा कोर्ट फीस के रूप में स्टाम्प को जारी किया गया था।
अगला प्रश्न है, आबकारी विभाग की स्थापना कब की गई थी? 1822 में। किसने करी थी दोस्तों? ट्रेल के द्वारा की गई थी। ट्रेल के द्वारा आबकारी विभाग की स्थापना सर्वप्रथम की गई थी। ट्रेल पास दर्रे की खोज भी किसके द्वारा की गई थी दोस्तों? ट्रेल के द्वारा की गई थी ट्रेल पास दर्रे की खोज, ठीक है। और ट्रेल पास दर्रा किस किस के मध्य में स्थित है दोस्तों? तो बागेश्वर और चमोली के मध्य में आपका दोस्तों ट्रेल पास दर्रा स्थित है, ठीक है। सॉरी, बागेश्वर और पिथौरागढ़ के मध्य में ट्रेल पास दर्रा आपका स्थित है, याद रखना आपको, ठीक है। अगला अगला प्रश्न है कि जो कमिश्नर लुसिंगटन ने किस वर्ष अल्मोड़ा में एक संस्कृत पाठशाला खोली थी? तो अठारह सौ इकतालीस में दोस्तों खोली थी। अगला प्रश्न है, कुमाऊं प्रदेश में शिक्षा विभाग की स्थापना कब की गई थी? अठारह सौ सत्तावन में की गई थी। किस कमिश्नर के द्वारा दास विक्रय पर प्रतिबंध लगाया गया था? तो जॉर्ज गोबान के द्वारा अठारह सौ छत्तीस ईस्वी में दास विक्रय प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था। किसके द्वारा? गोबान के द्वारा, ठीक है। तो दासों के विक्रय पर प्रतिबंध किसने लगाया था? गोबान ने लगाया था। बच्चों के बाल विक्रय पर प्रतिबंध किसने लगाया था? बच्चों के क्रय विक्रय पर गार्डनर ने लगाया था। और महिलाओं के पतियों या पत्नियों के क्रय विक्रय पर प्रतिबंध किसने लगाया था? ट्रेल के द्वारा लगाया गया था। और गोरखाओं की जो न्यायप्रिय दिव्य प्रथा थी उस पर प्रतिबंध भी किसने लगाया था? गोबान ने ही लगाया था। ऊपरी गंगा नहर का निर्माण किसके प्रयासों से पूरा हुआ था? तो प्रोबी काटले, जिसे आधुनिक भगीरथ की संज्ञा दी जाती है, इनके द्वारा ही दोस्तों ऊपरी गंगा नहर का कार्य पूरा किया गया था, ठीक है। और रुड़की से ऊपरी गंगा नहर का निर्माण कार्य प्रारंभ दोस्तों जो हुआ था वह लुसिंगटन के समय पर पूरा हुआ था। अठारह सौ बयालीस के आसपास में वह कार्य प्रारंभ हुआ था। और कार्य पूरा कब हुआ? ऊपरी गंगा नहर का निर्माण कार्य अठारह सौ चौवन में बैटन के समय पर पूरा हुआ था। ऊपरी गंगा नहर का आधुनिकीकरण का कार्य कब शुरू किया गया? उन्नीस सौ तिरासी में शुरू किया गया था। आधुनिक भगीरथ की संज्ञा भी प्रोबी काटले को ही दी जाती है। अगला प्रश्न है, तराई इंप्रूवमेंट फंड की स्थापना कब की गई? तो तराई इंप्रूवमेंट फंड की स्थापना अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हेनरी रैमजे के द्वारा की गई थी। कमिश्नर ट्रेल के द्वारा पटवारी के पदों का सृजन किस वर्ष किया गया था? तो अठारह सौ उन्नीस में ट्रेल के द्वारा पटवारी के नौ पदों का सृजन किया गया था। इसी कारण इसे राजस्व पुलिस व्यवस्था का जन्मदाता भी कहा जाता है। कुमाऊं कमिश्नर ट्रेल द्वारा खच्चर सेना का गठन कब किया गया था? अठारह सौ बाईस में किया गया था। कुली बेगार प्रथा को बंद करने हेतु दोस्तों प्रोफेसर ग्लिन के सुझाव पर इसने खच्चर सेना का गठन किया था। अगला प्रश्न है, किसके सुझाव पर ट्रेल ने खच्चर सेना का गठन किया? ग्लिन के सुझाव पर। अगला प्रश्न है, अठारह सौ पचास में किस पादरी ने अल्मोड़ा में स्कूल व गिरजाघर खोला था? तो बडन नामक पादरी अल्मोड़ा आया था और यहाँ से फिर ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार शुरू हो जाता है। सर्वाधिक ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार जो होता है वह किसके? हेनरी रैमजे के टाइम पीरियड पर होता है। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। अगला हमारा प्रश्न है, किस कमिश्नर के शासनकाल में जन्म, मृत्यु तथा विवाह को पंजीकृत करने की प्रथा शुरू की गई थी? तो विलियम ट्रेल के शासनकाल में दोस्तों जन्म, मृत्यु और विवाह को पंजीकृत करने की व्यवस्था शुरू की गई थी, ठीक है। और डबल लॉक व्यवस्था जो थी वह भी किसके समय पीरियड पर शुरू की गई थी दोस्तों? वह भी ट्रेल के शासनकाल में ही शुरू की गई थी डबल लॉक व्यवस्था। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। और ट्रेल के शासनकाल पर ही बिशप हेबर ने दोस्तों उत्तराखंड की यात्रा करी थी अठारह सौ चौबीस में और चाय उत्पादन के बारे में उसके द्वारा यहाँ पर बताया गया था।
1826 में दोस्तों साल के वृक्ष की कटाई पर रोक लगाई गई थी किसके द्वारा? ट्रेल के द्वारा। 1828 इसमें ट्रेल ने जन्म, मृत्यु व विवाह को पंजीकृत करने की शुरुआत करी थी। हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार का आरोप भी ट्रेल के ऊपर लगा था, क्योंकि इसने बद्रीनाथ केदारनाथ में सड़कों का निर्माण कार्य शुरू किया था। तो इतने पॉइंट आपको ट्रेल से लेकर दोस्तों याद रखने हैं, एग्जाम में महत्वपूर्ण हैं। अगला प्रश्न है हमारा, किस कमिश्नर पर हिंदू धर्म प्रचार प्रसार का आरोप लगाया गया था? विलियम ट्रेल के ऊपर। क्यों लगाया गया था? आपको पता है, हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार हेतु। ब्रिटिश लेखक बिशप हेबर कुमाऊं कब आया था? 1824 में, और इसके द्वारा ही यहाँ पर चाय की उत्पादन के बारे में बताया गया था। ट्रेल के शासनकाल में यह आया था। अगला प्रश्न है, किस भूमि को केसर ए हिंद भूमि कहा जाता था? तो बेकार भूमि जो थी दोस्तों, वेस्ट लैंड जो था हमारा, उसे केसर ए हिंद भूमि कहा जाता है। बेकार या बेनाप भूमि भी आप इसको कह सकते हैं। अगला प्रश्न है, अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी में कुमाऊं वन प्रबंधन का उत्तरदायित्व किसे दिया गया था? तो मेजर पियर्सन को दिया गया था। कुमाऊं में पहला भूमि बंदोबस्त गार्डनर ने करा अठारह सौ पंद्रह में, गढ़वाल में पहला भूमि बंदोबस्त ट्रेल ने करा था अठारह सौ सोलह में, याद रखना आपको, ठीक है। कुष्ठ अस्पताल लेप्रोसी की स्थापना कब की गई थी? तो अठारह सौ चौवन में अल्मोड़ा के करबला में हेनरी रैमजे के द्वारा जो कुष्ठ अस्पताल लेप्रोसी है उसकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, अंग्रेजी शासनकाल में कुमाऊं में कुल कितने परगने तथा पट्टियां थी? तो अंग्रेजी शासनकाल में कुमाऊं में दोस्तों कुल उन्नीस परगने और एक सौ पच्चीस पट्टियां थी। और वहीं अंग्रेजी शासनकाल में गढ़वाल में कुल कितने परगने और पट्टियां थी? तो ग्यारह परगने और दोस्तों कितनी? छियासी पट्टियां थी। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही करते हैं। आज हमने ब्रिटिश शासन से संबंधित 100 प्लस महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ दिया। ये दोस्तों आपको इकसठ ही प्रश्न लग रहे होंगे जो मैंने आपको करवाए हैं, लेकिन इसके साथ में जो मैंने आपको बीच बीच में पॉइंट बताए हैं ना, सारे पॉइंट जो मैंने बताए हैं, अगर आपने लिखा हुआ है, अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखे हुए हैं, तो इससे बाहर आपका ब्रिटिश शासन से कोई भी संबंधित प्रश्न नहीं जाएगा। अभी ब्रिटिश शासन में आपके साठ ही और प्रश्न भी बचे हुए हैं जो कि मैं आपको अगली वीडियो में कराऊंगा। तो वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें। और दोस्तों इसी के साथ साथ मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि कल से दोस्तों यानी कि तेईस अक्टूबर से हमारा बैच शुरू हो रहा है अधिशासी अधिकारी एवं कर व राजस्व निरीक्षक परीक्षा हेतु। तो अगर आप उस बैच से जुड़ना चाहते हैं दोस्तों तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick download कर लीजिएगा। वहां से आप उस टेस्ट सीरीजेस या प्रैक्टिस सेट के बैच से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।